बलिया जिला अपने तमाम प्रतिभाओं के लिए प्रसिद्ध है। उन्हीं प्रतिभाओं में से एक नई प्रतिभा हमारे सामने आई है। वो है बलिया ज़िले के रतसर ग्राम के पास ही रहने वाले एक जागरूक किसान। हम उनसे बात करते हैं। रतसर में ही एक समृद्धि गार्डन और नर्सरी है श्री महेश्वरानंद सिंह जी की। उस नर्सरी में टमाटर की बहुत उन्नत किस्म की खेती लगी हुई है, पौधे लगे हुए हैं। वो कैसे लगे हुए हैं, किसने लगाया है, हम उन्हीं जागरूक किसान महोदय से हम बात करते हैं और जानते हैं उनका सारा परिचय। जी महाराज जी, अपना परिचय बताइए जरा सा।
मैं धीरेन्द्र कुमार शर्मा ग्राम अमडरिया का निवासी हूँ और एक किसान हूँ।
जी। हम्म।
मैं लखनऊ से बीज ला करके हिम सोना सिंजेंटा कंपनी का लगाया और लगाने के बाद मैं महेश्वरानंद सिंह जी के सहयोग से इनके बाग में लगा और यह अच्छी वैरायटी है और किसानों को इससे अच्छा लाभ मिलता है।
जी।
प्रति एकड़ में
हम्म।
माइनर में अगर ड्रिप इरिगेशन से जाएँ, ये तो फ्लड इरिगेशन पर है।
जी, आइए और उधर आइए, टमाटर के पास देखते हैं। हाँ हाँ।
ये फ्लड इरिगेशन पर है।
बस यहीं पर रहिए। जी जी जी।
फ्लड इरिगेशन पर इसको स्टेकिंग विधि से किया गया है।
हम्म हम्म।
एक एकड़ में करीब करीब बयालीस सौ पौधे लगेंगे इस विधि से।
जी, और एक पौधे में कितने किलो तक टमाटर निकल जाते हैं?
अगर 10 के जी आता है तो 420 कुंटल प्रति एकड़ पैदावार होगा इसका।
जी। अच्छा, और इसमें खाद में क्या डाला जाता है?
पूर्ण रूप से ये ऑर्गेनिक है और केचुआ का खाद बर्मी का सहयोग लिया गया है इसमें।
जी। और कितने दिन में ये तैयार हो जाते हैं?
और ये लगभग 60 दिन के बाद इसमें फल आने लगते हैं।
हम्म। सिंचाई का इसका क्या वो है नियम?
वही फ्लड इरिगेशन से है ये। ये फ्लड से विधि से सिंचाई इसकी है।
अच्छा अच्छा।
ओपन।
अब पौधों में जैसे कीड़े लग जाते हैं, पत्ते काट डालते हैं, उसके लिए क्या करते हैं आप?
अभी इस समय जो है पौधे में फंगिसाइड का है, इसमें मेटि, मेटिलाक्स और उसमें कार्बन वो मैंकोजेब दोनों का मिश्रण का छिड़काव हुआ है और नहीं तो पूरा नेचुरल है।
जी। तो वो जो कीटनाशक आपने छिड़का है वो स्वास्थ्य के लिए, मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए?
नहीं नहीं, उसमें बहुत कम मात्रा में उसको केवल फंगिसाइड को हटाने के लिए डाला गया है।
जी।
अभी उस पर रिसर्च हो रहा है, जो है गाय के मूत्र से खेती होगी, जिसमें नीम की खली वगैरह डाल के किया जाएगा।
जी।
अभी प्रारंभिक अवस्था में है, इसलिए अभी हम लोग इस पर रिसर्च
तो बलिया ज़िले में इस प्रकार की खेती और कहाँ कहाँ हो रही है रतसर के अलावा?
रतसर में हो रही है और अमडरिया हो रही है मेरे यहाँ,
जी, और अन्य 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 क्षेत्रों में?
और बेलथरा में हो रही है, पनरी गांव एक है वहाँ।
जी। तो ये सब केवल बलिया, ये जो सारी फसल जो तैयार होती है, सिर्फ सारी खपत सिर्फ बलिया ज़िले में ही हो जाती है या बाहर भी सप्लाई होती है?
हाँ हाँ, अभी तो नहीं नहीं, अभी तो बहुत, अभी बलिया के लिए भी अभी कम मटेरियल है, बलिया में बहुत ज़्यादा खपत है।
बहुत ज़्यादा खपत है।
जी।
ठीक है। और आप बलिया के अन्य किसानों को क्या सलाह देना चाहेंगे इसकी खेती के बारे में?
हम चाहते हैं कि किसान परंपरागत खेती से हट करके जो है हार्टिकल्चर में आवे और जिला उद्यान से सहयोग लेकर के टमाटर, तरबूज और केला जी नाइन टिश्यू कल्चर, इन तीन चार चीज़ों को जो है हार्टिकल्चर में उत्पादन अच्छा है 400 से 500 कुंटल प्रति एकड़ पैदावार है, जिसे किसानों की का लाभ होगा और उधर धीरे धीरे अपने आप को ले चले।
जी। जी। हम्म। तो जो पारंपरिक खेती करते हैं किसान, गेहूँ, रहर और ये धान बोते हैं, उसकी जगह पर यदि इसकी खेती की जाए तो उनको मेहनत भी कम लगेगी, लागत भी कम लगेगी और फ़ायदा ज़्यादा होगा, ऐसा होता है क्या?
जी। लागत लगेगी तो उत्पादन बहुत ज़्यादा है 500 कुंटल पर एकड़ जो है परंपरागत खेती में किसी भी फ़सल में नहीं है और लागत का लगभग दोगुना इनकम इसमें है।
जी। इसकी खेती में क्या क्या सावधानियाँ बरतनी पड़ती हैं?
सबसे पहले इसकी टाइमिंग टाइमिंग समय से अगर इसका बीज पड़े और समय से रोपाई हो तो बाज़ार मूल्य अच्छा मिलेगा और उत्पादन भी अच्छा होगा।
जी। कौन सा समय होता है इसके लिए उपयुक्त?
ये जो हिम सोना जो टमाटर लगा है, इसका सितंबर में बीज डाल के अगर अक्टूबर में रोप दिया जाए तब तक इसका फलत आ जाता है, लेकिन अतिवृष्टि होने के कारण हम लोगों का जो है ये लेट हो गया।
जी।
लेकिन ये लंबी वैरायटी है, छः फीट जाएगी, छः फीट के बाद ये मई तक इसका उत्पादन होता है।
मई तक इसमें फल आएँगे?
मई तक कंटिन्यू इसमें से फल निकलता भी रहेगा और फलत भी आएगा।
अच्छा अच्छा ये बताइए, ये तो टमाटर जाड़े की फ़सल हो गई, इसके अलावा <clears throat> मई में गर्मी के मौसम में हम कौन सा ऐसी सब्ज़ी लगावें कि हमको ज़्यादा लाभ हो, किसानों को ज़्यादा लाभ हो?
मई में, मई का भी टमाटर इसी कंपनी का एक आता है अभिनव, जो मैं लगाया हूँ इस समय एक एकड़ लगा है मेरा, एक दो दिन में लग गया है।
जी।
तो अभिनव का भी उत्पादन बहुत अच्छा है।
हम्म।
पिछले साल मैं लगाया था, इस साल तो मैं ड्रिप इरिगेशन पर लगाया हूँ और मुझे उम्मीद है कि चार से पाँच लाख रुपये पर एकड़ का जो है उसका इनकम होगा।
हम्म। जी। तो बलिया ज़िले के किसानों को आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
हम चाहते हैं कि जो है किसान जो है हाई हाई टेक्निक में आवे और जो प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी का जो सपना है कि आय दोगुना होगा, तो उसमें सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली की ओर धीरे धीरे अग्रसित हो, जैसा कि महेश्वरानंद सिंह के भी प्लाट में यहाँ पर भी लगा है, ड्रिप इरिगेशन लगा है।
जी। हम्म। हम्म।
आइए
देख देख लीजिए चलिए।
आपके लगा है
जी।
आइए दिखाते हैं।
मैं, मैं जी आप कुछ बताइए इस ये आपको क्या अनुभव हुआ ये टमाटर की खेती करने के बाद?
हमको हम हम तो पहले दफ़ा इसको लगाए हैं और आप धीरेन्द्र राय जी के सहयोग से ही हम कर रहे हैं और हमको तो बहुत ही अच्छा लग रहा है कि ये बहुत अच्छा उत्पादन देगा, हमको पूरा विश्वास है।
हम्म। जी। हम्म।
और आप तो पहले खेती कर चुके हैं धीरेन्द्र राय जी, और इनके सहयोग से ही हम ये टमाटर का खेती कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और इस साल ड्रिप एजुकेशन ड्रिप का इरिगेशन का भी हमने भी व्यवस्था कर लिया है।
इरिगेशन।
हम्म।
अब अगली दफ़े से ड्रिप इरिगेशन करेंगे और तीन चार एकड़ में कोशिश करेंगे कि हम टमाटर की खेती करें।
तो रतसर के जो किसान हैं आपके परिचित भी होंगे, उन लोगों को क्या आप इसकी जानकारी है?
जी।
बहुत किसानों को जानकारी है, बहुत किसान आके देखे हैं और उन लोगों को भी हम सलाह दे रहे हैं कि इस तरीक़ा से वो लोग भी खेती करें।
जी।
हम्म।
ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद महेश जी।
जी।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
मैं विवेक शुक्ला अभी आपको दिखा रहा था उत्तर प्रदेश के बलिया जनपद में। रतसर नाम के गाँव से समृद्धि और गार्डन नर्सरी जो बनी हुई है श्री महेश्वरानंद सिंह जी के द्वारा उनके यहाँ ऑर्गेनिक खेती टमाटर की की जा रही है और उन्नत फ़सल उत्पादन का एक नया अध्याय तैयार किया जा रहा है। सभी किसानों से मैं निवेदन करूँगा कि अपनी पारंपरिक खेती को छोड़ करके कम मेहनत में ज़्यादा लाभ कमाएँ और इस प्रकार की खेती को अपनाएँ। धन्यवाद।